सिर्फ सोचने से नहीं मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी ज़रूरी है मंजिल पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे 25 अगस्त के करंट अफेयर पर। देखिए आज की वीडियो में टोटल हम 10 करंट अफेयर पर डिस्कशन करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को हम पूरे डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे 5 क्वेश्चन अपडेट पूछाएंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब भी देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखते हैं। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF file भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के करंट अफेयर की PDF की लिंक मिल जाएगी। और देखिए इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक करके इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा सभी व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में, ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देख के इससे लाभ ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर्स को लेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के करंट अफेयर्स में पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए कल के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न था कि हाल ही में अमेजन ने किस स्थान पर अपने दुनिया के सबसे बड़े परिसर का उद्घाटन किया? तो देखिए ये प्लेस आपका है हैदराबाद। और देखिए दूसरा था कि हाल ही में किस कंपनी ने सेरेब्रस वेफर स्केल इंजन नामक दुनिया के सबसे बड़े एकल सिलिकॉन आधारित प्रोसेसर का अनावरण किया? तो देखिए आपको बता दूं ये कंपनी आपकी है सेरेब्रस सिस्टम्स। और देखिए इसके बारे में और भी डिटेल अगर जानना है तो आप परसों का वीडियो देख के इसको रिवाइज कर लीजिएगा। और देखिए तीसरा था कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद पीड़ित स्मृति एवं श्रद्धांजलि दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए ये तिथि आपकी है 21 अगस्त। और चौथा था कि भारत के नए रक्षा सचिव यानी कि डिफेंस सेक्रेटरी कौन बने हैं? तो देखिए इनका नाम है अजय कुमार। और पांचवा था कि भारत के नए कैबिनेट सचिव यानी कि कैबिनेट सेक्रेटरी कौन नियुक्त हुए हैं? तो देखिए इनका नाम है राजीव गाबा। और देखिए परसों के वीडियो में मैंने आपको कुल 5 सचिवों के नाम बताए थे जिनकी नियुक्ति अभी हाल ही में हुई है। तो आप परसों का वीडियो जरूर देखिए, इसको रिवाइज कर लीजिएगा और इन पांचों सचिवों का नाम जो है नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इनमें से किसी न किसी एक का नाम जो है एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। और देखिए आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारत के किस पूर्व वित्त मंत्री का निधन हो गया? तो देखिए अभी हाल ही में अरुण जेटली जी का जो है निधन हो गया है। देखिए जो आपके अरुण जेटली, इनके बारे में बताने की तो आवश्यकता नहीं क्योंकि आप सभी इनसे परिचित हैं। देखिए ये जो है भारत के पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री थे और ये जो है भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता थे। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपके अरुण जेटली जी हैं ये पेशे से जो यानी कि प्रोफेशन से एक वकील थे और इन्होंने जो है भारत के वित्त मंत्रालय, कारपोरेट मामलों के मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के विभागों के मंत्री का जो है कार्यभार संभाला था। तो ये बेसिक डिटेल रखना है अरुण जेटली जी के बारे में। और देखिए इनके बारे में एक खास बात और है, देखिए ये जो है केंद्रीय मंत्री के रूप में जो है कई बार कार्य किया इन्होंने, लेकिन ये कभी भी लोकसभा चुनाव नहीं जीत पाए, ठीक है। तो ये बेसिक डिटेल्स आप याद रखिएगा। और ये दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसे टीम इंडिया के बल्लेबाजी कोच के रूप में जो है नियुक्त किया गया है? तो देखिए आपको बता दूं कि अभी हाल ही में जो है विक्रम राठौर को टीम इंडिया के बल्लेबाजी कोच यानी कि बैटिंग कोच के रूप जो है अपॉइंट किया गया है। और देखिए जो आपके विक्रम राठौर जी हैं इन्होंने जो है संजय बांगड़ का जो है स्थान लिया है इस पद पर। तो इस न्यूज़ को एक लाइन में दिमाग में फिट कर लीजिए कि अभी हाल ही में विक्रम राठौर को टीम इंडिया के बल्लेबाजी कोच के रूप में अपॉइंट किया गया है।
और तीसरा प्रश्न है कि भारतीय क्रिकेट टीम के गेंदबाजी कोच कौन बने हैं? तो देखिए अभी हाल ही में भारत अरुण को जो है इंडियन क्रिकेट टीम के गेंदबाजी कोच के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो फिर से बता दूं आपको कि जो आपके भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं भारत अरुण, इनको अभी हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का गेंदबाजी कोच यानी कि बॉलिंग कोच अपॉइंट किया गया है। और चौथा प्रश्न है कि भारतीय क्रिकेट टीम के फील्डिंग कोच कौन बने हैं? तो देखिए भारतीय क्रिकेट टीम के फील्डिंग कोच आपके बने हैं आर श्रीधर, ठीक है, और इनका पूरा नाम है रामाकृष्णन श्रीधर। ये भी इंडिया के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं। तो भारत के पूर्व क्रिकेटर आर श्रीधर को यानी कि रामाकृष्णन श्रीधर को जो है भारतीय क्रिकेट टीम के फील्डिंग कोच के रूप में अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है। और देखिए पांचवा प्रश्न है कि पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 24वीं बैठक कहां पर आयोजित की गई? तो देखिए जितनी भी बैठकें मैं आपको बताते जाता हूं डेली, ठीक है, तो उनको आप अलग पेज पे जो है नोट किया कीजिए कि कौन सी बैठक, कौन सा सम्मेलन कहां पे आयोजित किया गया और कब किया गया। मतलब जितनी भी डिटेल मैं आपको दे देता हूँ वो सारी की सारी आपके नोटबुक में नोट होनी चाहिए, क्योंकि जब एग्जाम का टाइम आता है तो रिवीजन करने में जो है इससे आसानी होती है। और देखिए आपको बता दूँ कि जो आपके जितने भी सम्मेलन होते हैं, बैठक होते हैं, कॉन्फ्रेंसेज होते हैं, यहाँ से जो है कम से कम हर एग्जाम में 1 से 2 प्रश्न या फिर 3 प्रश्न एग्जाम में हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अभी आपको क्या रखना है कि पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की जो 24वीं बैठक है, ठीक है, इसका आयोजन अभी हाल ही में गोवा की राजधानी पणजी में किया गया। और देखिए इस 24वीं पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद यानी कि वेस्टर्न जोनल काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता की भारत के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये पश्चिमी आंचलिक परिषद है इसमें जो है गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र और केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव और दादरा और नगर हवेली शामिल हैं। तो ये पूरी डिटेल आपको याद रखना है पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद के बारे में। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि इसकी जो 24वीं बैठक है इसका आयोजन अभी हाल ही में गोवा की राजधानी पणजी में किया गया और इसकी अध्यक्षता की भारत के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। और देखिए एक खास बात और आपको बता दूं, देखिए जो आपका ये पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद है इसको जो है आपको 3 नाम एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। या तो आपको एग्जाम में मिलेगा पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की 24वीं बैठक, या फिर मिलेगा कि वेस्टर्न जोनल काउंसिल की जो 24वीं बैठक है ये कहाँ पे आयोजित की गई, या फिर ये भी मिल सकता है कि पश्चिमी आंचलिक परिषद की जो 24वीं बैठक है ये कहाँ पे आयोजित की गई। तो ये तीनों नाम याद रखिएगा, ये तीनों एक ही चीज़ है, ठीक है। कंफ्यूज करने के लिए आपको एग्जाम में जो है ये तीनों में से कोई भी नाम दे सकता है। और देखिए छठा प्रश्न है कि टाइम पत्रिका के 2019 की दुनिया के महानतम स्थानों की दूसरी वार्षिक सूची में भारत के कितने स्थलों को शामिल किया गया है? तो देखिए आपको बता दूं कि टाइम पत्रिका के 2019 की दुनिया के महानतम स्थानों की दूसरी वार्षिक सूची में अभी हाल ही में जो है भारत के 2 स्थलों को शामिल किया गया है। और देखिए ये 2 स्थल कौन कौन से हैं? ये 2 स्थल आपके हैं स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि आपका गुजरात में स्थित है, और दूसरा है सोहो हाउस जो कि आपका मुंबई में स्थित है। तो इन दोनों के बारे में हम डिटेल में भी जानेंगे, लेकिन अभी आपको बता दूं कि जो आपका टाइम पत्रिका, ठीक है, तो इसने जो है 2019 की दुनिया के महानतम स्थानों की जो दूसरी वार्षिक सूची है इसमें जो है अभी हाल ही में 100 नए और उल्लेखनीय स्थलों के संकलन में जो है गुजरात में जो आपका 597 फीट ऊंची स्टैचू ऑफ यूनिटी है इसको और मुंबई के सोहो हाउस को जो है शामिल किया है।
देखिए आप सभी को पता होगा कि जो आपका स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है और ये जो है भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। और ये जो है सरदार पटेल की प्रतिमा है, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल कौन थे? देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले गृह मंत्री थे और भारत के पहले उप प्रधानमंत्री भी थे। तो ये डिटेल याद रखना आपको। और थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम सोहो हाउस के बारे में। देखिए सोहो हाउस आपका मुंबई में स्थित है और मुंबई का जो ये आपका फैशनेबल सोहो हाउस है ये 11 मंजिला इमारत में स्थित है, जहां से अरब सागर नज़र आता है। और इसमें जो है एक पुस्तकालय, 34 सीटों वाला एक सिनेमाघर और खुली छत में बना एक बार और पुल है। तो ये बेसिक डिटेल आप याद रखिएगा इन दोनों के बारे में। और देखिए सातवां प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किस स्थान पर हुनर हाट का उद्घाटन किया? तो देखिए ये प्लेस आपका राजस्थान की राजधानी जयपुर है, ठीक है। और इसका एग्जैक्ट प्लेस है जयपुर का जो जवाहर कला केंद्र है वहाँ पर, ठीक है। तो इस चीज़ को हम थोड़ा सा सरल शब्दों में जान लेते हैं। देखिए अभी हाल ही में केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, इन्होंने अभी हाल ही में राजस्थान के जयपुर के जवाहर कला केंद्र में जो है हुनर हाट का उद्घाटन किया। और देखिए जो आपका ये हुनर हाट है, ठीक है, तो इसका आयोजन किया गया 24 अगस्त से 1 सितंबर तक, ठीक है। तो 1 सितंबर अभी बीता नहीं है, 24 अगस्त को ये स्टार्ट हुआ है, 1 सितंबर तक ये चलेगा। और देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये हुनर हाट है, ठीक है, ये मास्टर कारीगरों को रोजगार और रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए जो है एक प्रभावी कार्यक्रम साबित हुआ है, ठीक है। और ये हर साल आयोजित होता है। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने किस प्रकार की ऊर्जा को नवीकरणीय ऊर्जा का दर्जा दिया है? तो देखिए आपको बता दूं कि भारत के हाल ही में नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने महासागरीय ऊर्जा को जो है नवीकरणीय ऊर्जा का दर्जा प्रदान किया है। और देखिए अब जो है जो आपका महासागरीय ऊर्जा है इसके विभिन्न रूपों जैसे कि ज्वारीय ऊर्जा, तरंग ऊर्जा, थर्मल ऊर्जा आदि से जो है उत्पादित ऊर्जा को नवीकरणीय ऊर्जा का दर्जा दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि इसको अब जो है नवीकरणीय ऊर्जा माना जाएगा। तो ये पूरी डिटेल आपको याद रखना है, लेकिन सबसे पहले दिमाग में फिट कर लीजिए एक लाइन में कि अभी हाल ही में भारत के नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने महासागरीय ऊर्जा को जो है नवीकरणीय ऊर्जा का दर्जा दिया है। और देखिए एग्जाम में पूछा था कि नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि रीन्यूएबल एनर्जी क्या होती है, तो आइए इसके बारे में हम डिटेल में जान लेते हैं ताकि एग्जाम में आपका एक नंबर और बढ़ जाए। देखिए जो आपकी नवीकरणीय ऊर्जा होती है इसको हम जो है अक्षय ऊर्जा के नाम से भी जानते हैं और इसको हम कहते हैं अंग्रेजी में रीन्यूएबल एनर्जी, यानी कि इसको हम रिन्यू कर सकें। देखिए नवीकरणीय ऊर्जा में वे सारी ऊर्जा शामिल होती हैं जो प्रदूषण कारक नहीं है तथा जिनके स्रोत जो हैं इनका क्षय नहीं होता है और इनके स्रोत का जो है पुनः भरण होता रहता है। तो ये डिटेल याद रखना है। देखिए PCS, UPSC, SSC मतलब जितने भी एग्जाम है सब में ये पूछा चुका है। तो फिर से मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ, इस बार ध्यान सुनिएगा। देखिए नवीकरणीय ऊर्जा जो होती है इसमें वे सारी ऊर्जाएं शामिल होती हैं जो प्रदूषण कारक नहीं है और जिनके स्रोतों का क्षय नहीं होता है और जिनके स्रोत का जो है पुनः भरण होता रहता है।
और देखिए आप बता दूं कि सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, बायोमास, जैव ईंधन आदि जो है नवीकरणीय ऊर्जा के कुछ प्रमुख उदाहरण हैं। तो देखिए इन सभी उदाहरणों के बारे में एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको भी फिर से रिवाइज करता हूँ, ध्यान सुनिएगा। देखिए सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, बायोमास, जैव ईंधन आदि जो है ये सभी नवीकरणीय ऊर्जा के प्रमुख उदाहरण हैं। और देखिए नौवां प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने आर्कटिक महासागर में एक तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है? तो देखिए अभी हाल ही में रूस यानी कि रसिया ने जो है आर्कटिक महासागर में एक तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है। और देखिए इस परमाणु रिएक्टर का जो वजन है ये आपका है 21,000 टन और इसमें जो है दो रिएक्टर हैं जिनकी क्षमता है 35 मेगावाट। और देखिए ये दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर भी है, इसको भी आप याद रखिएगा। तो अभी हाल ही में रूस ने जो है दुनिया का पहला तैरता हुआ परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया है आर्कटिक महासागर में, इसको आपको याद रखना है। और अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं रूस यानी कि रसिया के बारे में। देखिए रूस के प्रेसिडेंट वर्तमान में व्लादिमीर पुतिन और रूस की राजधानी है मास्को और रूस की मुद्रा है रशियन रूबल। दसवां प्रश्न है कि भारत नेपाल संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक कहां पर आयोजित की गई? तो देखिए भारत और नेपाल के बीच में जो संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक थी इसका आयोजन अभी हाल ही में नेपाल की राजधानी काठमांडू में किया गया और इसका आयोजन जो है 21 और 22 अगस्त को किया गया था। और देखिए इस भारत नेपाल संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक की सह अध्यक्षता की भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने और नेपाल के विदेश मामलों के मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली ने। तो ये पूरी डिटेल आप जो है नोट कर लीजिए। आपको फिर से बता दूं कि भारत नेपाल संयुक्त आयोग की जो पांचवी बैठक है इसका आयोजन नेपाल की राजधानी काठमांडू में किया गया 21 से 22 अगस्त 2019 तक। तो ये पूरी डिटेल आप जो है नोट कर लीजिए। और देखिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं नेपाल के बारे में भी। देखिए नेपाल की राजधानी है काठमांडू, नेपाल की मुद्रा है नेपालीज रूपी यानी कि नेपाली रुपया और नेपाल के जो प्रधानमंत्री का नाम है केपी शर्मा ओली और नेपाल की राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS. अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट में। देखिए आज के लिए आपके लिए पहला प्रश्न है कि भारत के नए गृह सचिव कौन बने हैं, इसका आंसर बताइए। और दूसरा है कि हाल ही में किस देश को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के एशिया पैसिफिक ग्रुप में ब्लैकलिस्ट किया गया है, इसका आंसर बताइए। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने नई मिसाइल रक्षा प्रणाली इसका नाम है बावर 373 का अनावरण किया, इसका आंसर बताइए। और कल का वीडियो देखिए इसको रिवाइज कर लीजिएगा, कल मैंने इसके बारे में बहुत ही अच्छी डिटेल्स बताई थी जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और चौथा प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में केंद्र सरकार ने MSMEs के लिए जो है किस नाम से एक ई-कॉमर्स पोर्टल लॉन्च किया है, इसका उत्तर बताइए। और पांचवा प्रश्न आपके लिए कि फोर्ब्स के अनुसार 2019 में सबसे अधिक कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में चौथे स्थान पर कौन से अभिनेता हैं, इसका आंसर बताइए।
तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के करंट अफेयर के साथ। तो वीडियो को भी लाइक करके इसको शेयर कर देना आपको, और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए अगर आप मुझे सोशल मीडिया पर ज्वाइन करना चाहते हो तो इन सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक करके आप जो है इन सबको ज्वाइन कर लीजिए। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.